जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। एक नए व्लॉग में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का हमारा व्लॉग devbhoomiuttrakhand के प्रसिद्ध मंदिर कैंची धाम का रहेगा। तो आप लोग इस व्लॉग को एंड तक जरूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये व्लॉग आप सभी को कैसा लगा। दोस्तों, हम लोग काठगोदाम रेलवे स्टेशन से एक कार बुक किए थे, तो हम लोग दोस्तों कार के द्वारा बढ़ रहे हैं कैंची धाम की तरफ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, उत्तराखंड के कैंची धाम में एक प्रसिद्ध मंदिर बना हुआ है जो कि बाबा नीम करौली जी का मंदिर है। तो दोस्तों, हम बाबा नीम करौली जी के दर्शन करने के लिए एक कार बुक किए हैं और चल रहे हैं कैंची धाम की तरफ। दोस्तों, हम लोग पहाड़ों के बीचों बीच घूमते हुए बढ़ रहे हैं बाबा नीम करौली महाराज कैंची धाम की तरफ। दोस्तों, आज के इस व्लॉग में हम आप सभी को बाबा नीम करौली महाराज जी के दर्शन कराएंगे और साथ में आप सभी को बाबा नीम करौली महाराज जी का प्रसिद्ध मंदिर दिखाएंगे। दोस्तों, उत्तराखंड में बाबा नीम करौली महाराज जी का कैंची धाम मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है। दूर दूर से यहाँ पर जो लोग हैं वो दर्शन करने के लिए आते रहते हैं। दोस्तों, ठंडक के मौसम में तो यहाँ पर कम ही लोग आते हैं। जब दोस्तों गर्मी रहती है तो काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर कैंची धाम मंदिर के दर्शन करने आते रहते हैं। दोस्तों, पहाड़ों के बीच में एक ही रास्ता यहाँ पर बना हुआ है और भी कई रास्ते उत्तराखंड में बनाए जा रहे हैं। प्रोजेक्ट का जो कार्य है वो पहाड़ों के बीच काफ़ी तेज़ी गति से किया जा रहा है। दोस्तों, हम लोग पहाड़ों के बीच जब यात्रा कर रहे थे तो कई जगह सेल्फी पॉइंट बना हुआ था, तो हर सेल्फी पॉइंट पर हम लोगों ने फ़ोटो ली और साथ में ये भी देखा कि उत्तराखंड के पहाड़ों के बीच में क्या कुछ कार्य चल रहा है। दोस्तों, उत्तराखंड के पहाड़ों के बीच में जो सड़कें छोटी बनाई गई थी उनको चौड़ा किया जा रहा है और काफ़ी मरम्मत का जो कार्य है वो उत्तराखंड के पहाड़ों के बीच में किया जा रहा है। दोस्तों, कभी-कदार ऐसा होता है कि तेज़ हवाओं और बारिश के चलते जो पहाड़ हैं ये फिसलने लगते हैं, तो दोस्तों उसके बाद जो मरम्मत का कार्य है वो तुरंत फिर से शुरू कर दिया जाता है। तो दोस्तों, कुछ इस प्रकार से जो कार्य है वो devbhoomiuttrakhand में किया जा रहा है। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं श्री पुष्कर सिंह धामी जी, इनके नेतृत्व में उत्तराखंड काफ़ी विकसित किया जा रहा है और आने वाले समय में आप सभी को उत्तराखंड बदलता हुआ नज़र आएगा। दोस्तों, अब उत्तराखंड को जो लोग हैं वो devbhoomiuttrakhand के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप लोग अगर उत्तराखंड आते हैं तो आप किस प्रकार kainchidham babaneemkarolimaharaj जी के दर्शन करें। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, सबसे पहले आप लोग आइए Kathgodam railway station. Kathgodam railway station से आप सभी को बाइक कार, मोटरसाइकिल, टैक्सी ये सब मिल जाएंगी। जिस टैक्सी में आप सफ़र करना चाहते हैं उसको आप बुक कर लीजिए। फिर दोस्तों उसी टैक्सी से आप लोग आ जाइए kainchidham babaneemkarolimaharaj के दर्शन करने के लिए। बाबा नीम करौली महाराज जी के दर्शन करिए। उसके बाद दोस्तों कैंची धाम से ही आप सभी को और भी टैक्सी मिल जाएंगी। जैसे कि आप लोग अगर कैंची धाम से नौकुचिया ताल जाना चाहते हैं या फिर भीमताल जाना चाहते हैं या नैनीताल जाना चाहते हैं या रानीखेत जाना चाहते हैं तो हर जगह के लिए आप सभी को कैंची धाम से भी टैक्सी मिल जाएगी। तो दोस्तों हम लोग जैसे ही कैंची धाम पहुँचे थे फिर वहाँ पर बाबा नीम करौली महाराज जी के दर्शन किए। दर्शन करने के बाद हम लोगों ने एक टैक्सी बुक की थी जिसमें हम लोग तीन लोग सवार थे। फिर दोस्तों हम लोग सबसे पहले पहुँचे नौकुचिया ताल। नौकुचिया ताल में फ़ोटो वगैरह ली, वीडियो वगैरह बनाई। उसके बाद दोस्तों नौकुचिया ताल से निकलकर हम लोग पहुँचे भीमताल। भीमताल में दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी आनंद लिया, काफ़ी मज़ा लिया, मैगी वगैरह खाई। वो सब मैं आप सभी को पिछले व्लॉग में दिखा चुका हूँ। अगर आप लोगों ने पिछले व्लॉग को नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां पर जा करके आप लोग मेरे पिछले व्लॉग को देख सकते हैं। दोस्तों फिर हम लोगों ने भीमताल के मज़े लिए। भीमताल से दोस्तों हम लोग फिर चले गए नैनीताल। नैनीताल में काफ़ी मज़ा आया और वहाँ पर बोटिंग भी किया। फिर दोस्तों नैनीताल से हम लोग चले गए हनुमान जी के दर्शन करने के लिए। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों हम लोगों ने उत्तराखंड की ट्रिप की। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी उत्तराखंड से। अगर आप लोग भी इस प्रकार से उत्तराखंड की ट्रिप करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जो लोग दोस्तों उत्तराखंड आना चाहते हैं उन लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगी। चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आप सभी को ऐसे ही व्लॉग्स और अच्छी-अच्छी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो देख सकते हैं किस प्रकार से घुमावदार मोड़ से हम लोग बढ़ रहे हैं kainchidham babaneemkarolimaharaj के दर्शन करने के लिए। और पहाड़ों पे आप सभी को यहाँ पर जो घर हैं वो बने हुए नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पर पहाड़ों पे आप लोग घुमाव देख सकते हैं किस प्रकार से जो मोड़ है वो यहाँ पर बने हुए हैं और दूर-दूर से आप सभी को पहाड़ ही पहाड़ यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों कई सारे सेल्फी पॉइंट पड़े थे पहाड़ों के बीच में, तो हम लोगों ने खूब सारी फ़ोटो और सेल्फी ली और काफ़ी मज़ा आया। आप लोग भी उत्तराखंड में एक बार आकर आनंद ज़रूर लीजिए, काफ़ी मज़ा आएगा। दोस्तों अब हम लोग धीरे-धीरे पहुंच रहे हैं कैंची धाम की तरफ। फिर आप सभी को जैसे ही कैंची धाम हम लोग पहुँचेंगे, फिर बाबा नीम करौली महाराज जी के दर्शन कराएँगे। तो देख सकते हैं कहीं पे धूप, कहीं पे छाँव आप सभी को नज़र आ रही होगी। दोस्तों, अब हम लोग रूम ले लिए हैं कैंची धाम में। अब आप सभी को यहाँ से kainchidham babaneemkarolimaharaj जी के दर्शन कराएँगे। तो यही है दोस्तों परम पूज्य बाबा श्री नीब करौरी महाराज जी का मंदिर। काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है, आप लोग आइए और बाबा नीम करौली महाराज जी के दर्शन जरूर कीजिए, काफ़ी अच्छा लगता है। दोस्तों, मैं आप सभी को इस मंदिर की खासियत बता दूं तो दोस्तों ये जो मंदिर है बाबा नीम करौली महाराज जी का, ये मंदिर पहाड़ों के बीचों बीच में बना हुआ है। पहाड़ पे आप लोग घूमते हुए आएंगे तब जा कर के ये मंदिर आप सभी को पहाड़ों के बीचों बीच में बना हुआ नज़र आएगा। पहाड़ के जस्ट बगल में ही एक छोटा सा झरना बना हुआ है। तो हम लोगों ने दोस्तों झरने का पानी भी पिया था, काफ़ी अच्छा रहा और काफ़ी ठंडा पानी था। और यहाँ पर भीड़ देख सकते हैं, ये ठंडी का मौसम है तो भीड़ इतनी है। जब दोस्तों गर्मी का मौसम होगा तो भीड़ किस प्रकार की आप सभी को देखने को मिलेगी। तो देख सकते हैं दूर दूर तक आप सभी को चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़ यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों को भी kainchidham babaneemkarolimaharaj जी के दर्शन करने हैं तो दोस्तों आप लोग नवंबर में दर्शन कर सकते हैं, क्योंकि दिसंबर में और जनवरी में काफ़ी ठंड रहती है। तो दोस्तों दिसंबर और जनवरी में काफ़ी कम लोग ही दर्शन करने आते हैं कैंची धाम में। दोस्तों देख सकते हैं मंदिर कितना अच्छा और कितना प्यारा लग रहा है। और मंदिर के ऊपर से धूप है तो काफ़ी और अच्छा व्यू आ रहा है। और ये निकल रहा है मंदिर के जस्ट बगल से छोटा सा झरना। दोस्तों अभी और कई सारे व्लॉग्स आने वाले हैं तो वो भी आप लोग ज़रूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप लोग kainchidham babaneemkarolimaharaj जी के दर्शन करने आते हैं तो यहाँ पर आप सभी को काफ़ी अच्छी सुविधा मिल जाएगी। रहने के लिए अच्छे अच्छे रूम मिल जाएंगे, खाने के लिए अच्छे अच्छे होटल मिल जाएंगे। काफ़ी कम रेट में आप सभी को यहाँ पर रूम मिल जाएंगे। और अगर आप लोग यहाँ आकर होटलों में खाना खाना चाहते हैं तो वो भी आप सभी को कम रेट में यहाँ पर मिल जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों, अब हम लोग मंदिर के दर्शन कर लिए हैं, बाबा नीम करौली महाराज जी के भी दर्शन हो गए हैं। अब हम निकल रहे हैं मंदिर से बाहर, चलते हैं अपने रूम की तरफ। दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर एक रात के लिए रूम भी लिया था, जो कि हम लोगों को पड़ा पंद्रह सौ रुपये में। हम लोग तीन लोग थे तो इसलिए पंद्रह सौ रुपये में हम लोगों को यहाँ पर रूम पड़ा। और काफ़ी अच्छा रहा यहाँ का खाना। खाना एक नंबर का बना हुआ था।
दोस्तों, kainchidham babaneemkarolimaharaj जी के दर्शन करने के लिए दिसंबर में ये हाल है, जब गर्मी आएगी तो क्या हाल होगा, देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। जो लोग दर्शन करना चाहते हैं वो लोग इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और ऊपर से आप सभी को टैक्सी वगैरह चलती हुई पहाड़ों पर नज़र आ रही होगी। दोस्तों, अभी और व्लॉग आएगा, उस व्लॉग को भी अंत तक ज़रूर देखिएगा। काफ़ी अच्छे अच्छे व्लॉग्स अब आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलेंगे। एक nayasafar, एक नई ज़िंदगी चालू हो चुकी है और नए नए वीडियोस आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर आने लगे हैं। तो प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट ज़रूर बनाए रखें। तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से पहाड़ों के बीचों बीच में मंदिर बना हुआ है और मंदिर के आसपास में खूब सारे होटल्स, घर और रूम वगैरह बने हुए हैं। दोस्तों, नहाने की भी यहाँ पर व्यवस्था है, अगर आप लोग दर्शन करने आते हैं तो नहा भी सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा व्लॉग कैंची धाम से। उम्मीद है आप सभी को पसंद आया होगा।